हलो फ्रेंड्स वेलकम बेक टू माई चैनल मिसी निर्मरा ब्लॉग में आपका स्वागत है आप सभी ठीक होंगे तो फ्रेंड्स आज का ब्लॉग स्टार्ट करते हैं और आज की ब्लॉग में देखिए क्या है और जो भी चैनल पर नीव हो तो प्लीज चैनल को करें का करें कमेंड़ करें और प्लीज ज्यादा से ज्यादा शेयर करें oraz ऐसे ही एक दूसरे का सब्कोर बनाए रखें और गोर एक प्यारा सा कमेंट्स दोगें तो उससे कोई भी ब्यक्ति है उसका मोटिवेशन बढ़ेगा night इसे यह कि इसको प्रतेसान मिलेगा तो इसको तो आगे बढ़ने की उसको मतलब चंबता रहेगी और ऐसे ही एक दूसरे का फ्यार बनाते रहे और ऐसे सपोर्ट करते रहे और थाइंक यू तो मुच तो यह हुरा है सुबह का टाइम और मेरा मतलब चाड़ू पोचा तो मेरे हो चुके थे और यह है मेरी मेड और यह मैंने दीपा वाली की मिठाई नहीं दी थी तो आप दे रही हूं उनको तो मैं थेला देख रही थी बड़ा वाला कि उसमें रख के ले जाएंगी और मैं उनका फेस नहीं दिखाना चाहती हूं कि उन्होंने मना कर रखा है तो इस वज़े से फेस नहीं दिखा रही हूं और इनको मैंने दीपा वाली के लिए मिठाई अब दी है और दीपा वाली के आने के बाद मैंने उनको एक सूप दिया था और पैसे दिये थे और वो काम करते हैं और उसे उनको खुशी भी मिलती है और हमको भी खुशी मिलती है कि हम छोटी सी उनको एक भेट दे सकें और अच्छा भी लगता है मेरी जो यह हैं बिल्कुल हम उमर सी हैं मतलब हम उमर नहीं मेरी बहन सी हैं तो बहुत चोटी हैं पर विचार जो है हम मेरे औ तो कुछ कहती नहीं है अब हार भी बाप भी करती रहती है और ये मैंने केड़ी वाद दिये सामका टाइम हो रहा है लाइब के बाद का और और आज बनेगा देशी स्टाइल में खाना तो आप देखिए तो ये मैंने प्याज काट रही हूं आज मैं सिल बट्टे पे पीस कर खाना बनाऊंगी तो ये मैंने लहसन ले लिया प्याज ले ली जीरा काली मिर्च और बड़ी लाइचीज सूखा धनिया स्रावुर इनको प इनको पीस रही हूं तो बहुत दिन में मैंने लिये हैं हाथ में तो मैं धीरे-धीरे कोसिस कर रही हूं पीसने की पर मैं आकिकार पीस ही लूँगी और इसलिए मैं बैट के पीस रही हूं कि आसानी से पीस जाए और शिलोटी बट्निया तो देखो नीचे ही बैट के ही चलते हैं और इनको पीस कर फिर मैं एक पेष्ट बनका तयार हो जाएगा और इसमें फिर मैं पुछ डालने की जोगत पीस नहीं है तो आप देखिए मैं किस तरीके से आलू की सब्सक्राइब बनाओंगी और आलू भी ऐसे बनाओंगी स्रिफ छील कर ना चाकू की जरुद पड़ेगी ना किसी चीज की काटने के जोगती नहीं है आलू को छिछीलना है और छील कर यह आप देखिए आगे कि कुछीले है कर सजाना के डू ककैवाद इसको द Northeast 사람이 कर लोंगी अलू के रोडा करपकर और और米 इस बटने की सायता से इनको इस तरीके से पोर में अलू कर ऑप稍ए हम कच्छी और इस तरीके से बनाना अकर्शिजी कि अच्छी है कि उवालने की ज़रवत् नहीं है इन आलू क इसे उबाल के बनाते हैं सब्जी, उबालने की जवत नहीं है, उबालने का जंजती खतम और बिल्कुल उगले हुई सब्जी सी बनेगी, और आप भी ट्राइ करना, उबालने में यह है उबालो, एक बार तो हम लोग आलस में भी आ जाते हैं, आरे कौन आलू वाले, फिर उन पोड़िये, आलू को, कच्छे आलू को, और फिर बनाईए, और देखिए आगे, मैं किस तरीके से बनाती हूँ, और इनको साथ की साथ ही पोड़े, जब मसाला होगारा तैयार हो, नहीं तो फिर वो लाल पड़ जाएंगे, तो इसलिए मैंने कड़ाई में डाल दिया तेल और तेल डालने के बाद तेल जब गरम हो जाएगा, और इसमें कुछ डालना नहीं है, मसाले में, मसाले अल्रेडी इसमें सब्ची डला हुआ है, फिर तेल को गरम करना है, और मसाला डालना है, तो आगे देखिए, आगे क्या प्रोसिस है, सब्जी का, बहुत ही सिंपल बन तो आप देखते रहें और इस सब्जी में पानी थोड़ा ज्यादा डालें क्योंकि ये कच्छे आलू है और फूटे हुए हैं तो पानी को ज्यादा सोखेंगे तो इसलिए थोड़ा पानी ज्यादा डालें और गारी-गारी सब्जी चाया आलू मतलब रोटी के साथ खाएं पूरी के साथ खाएं या पराठे के साथ खाएं किसी के भी साथ इसका अनद ले सकते हैं आलिक सब्जी तो बिल्कुल ऐसी लग रहे थी मैंने बनाई थी लास्ट में जब बनी थी जैसे भंडारे स्टायल में जो गाड़ी-गाडी सब्जी होती ह मैंने टमाटर और हरी मर्ज काट दी हैं और काटने के बाद इनको मैंने चला दिया तो इनको टमाटरों को जब तक पकाएं जब तक ये बिल्कुल ये मसाले पेचक के और बिल्कुल मसाले में मिला दे और ये देखो इस तरीके से मैंने मिला दिये हैं कितना अच्छा मसाला हो रहा है इतनी अच्छी मेह पूड रहे थे और यह डाल दिये मैंने यह आलू जो मैंने कच्छे फोड़े थे और इमको ऐसे चला देंगे चलाने के बाद थोड़ी दिर ऐसे ही चलाएंगे वह थोड़ा मैं एडिट करने में थोड़ा सा काट देती हूंने कि बहुत लंबा भी लोग हो जाएगा तो इसलिए थोड़ी दिर मैंने ऐसे ही भूना है ऑनने के बाद रख मैं डेखो कि इतने प्यारे लग इस तरीके से होगई है और हूने के बाद इसको फिर हम न गप देगे लेट से भज़ देंगे और इसको ने देंगे मीडियम आच पर मिडियम आच पर बनाटी न सब्सश तो अच्छी बनती है को देखे कितने अच्छी लग रही है आगर इसमें थेट के लिए मैं इसमें दालूंगी दोसरे बड़ तर्अल यह पामन में दाल दाल ढ़े आहराध धनिया और ज़ प्लीज आप इस सब्obil को जरूर त्राइप करें पट से एकड़म बनने वाली सब्जी है और ना चाकू की जरुवत है और ना किसी चीज की आप इसको आजरा कूटने वाली से भी बना सकते हैं और यह मैंने कर दिये सब्जी मेरे ब्लोग तोड़ी से भी अच्छे लगते हैं प्लीज लाइक करें कमेंट करें सब्सक्राइब सब्सक्राइब धर करें प्लिज डर्शल अच्गार ते भी टोड़